हेलो फ्रेंड्स, इस योजना के अंतर्गत उत्तर प्रदेश सरकार गरीब परिवार की बेटियों की शादी के लिए इक्यावन हज़ार रुपये की आर्थिक सहायता देगी। राज्य सरकार उत्तर प्रदेश द्वारा इस योजना के अंतर्गत केवल अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग, अल्पसंख्यक, सामान्य वर्ग के गरीब परिवारों को शामिल किया है। अब बात आती है कि आवेदन कब तक भर सकते हैं। शादी के नब्बे दिन के अंदर इसका आवेदन कर सकते हैं। विवाह अनुदान योजना की योग्यता क्या है? क्या आप भी उत्तर प्रदेश विवाह अनुदान योजना 2022 के लिए आवेदन करना चाहते हैं? तो नीचे दी गई शर्तों को अवश्य देखें। इस योजना के लिए उत्तर प्रदेश के स्थायी निवासी ही आवेदन कर सकते हैं। विवाह के लिए, विवाह के समय लड़की की उम्र कम से कम 18 वर्ष और लड़के की 21 वर्ष होनी चाहिए। इस योजना के लिए अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग, अल्पसंख्यक, आर्थिक रूप से कमज़ोर सामान्य वर्ग के लोग ही आवेदन कर सकते हैं। परिवार की वार्षिक आय 40 से पचास हज़ार से अधिक नहीं होनी चाहिए। इसमें ज़रूरी डॉक्यूमेंट्स चाहिए आधार कार्ड, आय प्रमाण पत्र, आवेदक का पहचान पत्र, जाति प्रमाण पत्र, बैंक खाता, आवेदक का शादी प्रमाण पत्र, ration card, passport size photo, mobile number. यदि इस योजना का आवेदन कैसे करें? यदि आप इस योजना के पात्र हैं तो आप इसके लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। इसके ऑनलाइन फॉर्म भरने के लिए नीचे कुछ स्टेप्स दिए हैं, आप उनको देखें। सबसे पहले आपके इसकी वेबसाइट पर क्लिक करना है, उसको ओपन करना है। उसके नंबर टू है होम पेज को खोलने के बाद नया पंजीकरण विकल्प को चुनना है। उसके बाद अपनी जाति के अकॉर्डिंग आपको इसको विकल्प को चुन लीजिए, जो भी आपकी जाति है उस पर क्लिक कर लीजिए। इसके बाद आपके सामने पंजीकरण फॉर्म खुल जाएगा। पंजीकरण फॉर्म में आपको सभी ज़रूरी जानकारी अच्छे से दर्ज करनी होगी। पुत्री की शादी की तिथि, तहसील, पुत्री का फोटो, आवेदक का फोटो, आवेदक का नाम, पुत्री का नाम, वर्ग, जाति, पहचान पत्र की फोटोकॉपी, जाति प्रमाण पत्र संख्या, आवेदक के पिता या पति का नाम, आवेदक का लिंग, पुत्री के पिता का नाम, यदि आवेदक विधवा विकलांग है, ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर, शादी का विवरण। फॉर्म भरने के बाद ज़रूरी डॉक्यूमेंट्स को अपलोड कर दें। अब इसको सेव कर लें और सबमिट बटन पर क्लिक कर पुत्री विवाह अनुदान योजना आवेदन फॉर्म को जमा कर दें। जमा किए गए फॉर्म का प्रिंट आउट अवश्य लें। इस तरह आप उत्तर प्रदेश विवाह अनुदान योजना 2022 के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं।